नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और स्वागत है आप सभी का महर्षिSTUDY में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली 5.3 का क्वेश्चन नंबर 9 से सॉल्व करेंगे। तो देखिए दिया है क्वेश्चन y बराबर साइन इनवर्स एक्स ब्रैकेट में two x upon one plus x square. तो देखिए इससे हम सॉल्व करने के लिए एक फॉर्मूला होता है, यह होता है साइन टू थीटा बराबर two tan theta upon one plus tan square theta. तो देखिए अब इसमें हम tan theta का प्रयोग करेंगे। तो इसमें हम प्रयोग करने के लिए पहले हम मानेंगे, माना x बराबर tan theta, इस x के स्थान पर हम tan theta रखेंगे। अब देखिए अब यहाँ पर हम ये tan इधर tan और थीटा के बीच में गुणे का संबंध है तो इसको हम इधर कर लेंगे। तो जब इधर करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपान टेन, फिर इसमें गुणे यक्स बराबर में ये हो जाएगा थीटा। अब देखिए अब ये जब अपान में रहता है तो इसे हम इस तरह लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर यक्स इनवर्स को हम वन अपान यक्स लिख सकते हैं। तो यदि इस रूप में दिया हो तो हम इस तरह लिख सकते हैं। तो उसी प्रकार से वन अपान के रूप में दिया है तो इसको हम लिख सकते हैं टेन इनवर्स यक्स बराबर में थीटा। अब हम यहाँ पर थीटा के स्थान पर टेन इनवर्स यक्स रख सकते हैं। तो देखिए अब पहला कंडीशन क्या दिया है कि यक्स बराबर हम टेन थीटा रखेंगे, तो इसमें हम यक्स बराबर टेन थीटा रख देते हैं। तो ये हो जाएगा y बराबर sine inverse two tan theta upon one plus tan square theta. अब देखिए फिर ये हो जाएगा बराबर में साइन इनवर्स। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर फॉर्मूला दिया है कि two tan theta upon one plus tan square theta, इतना यदि दिया हो तो हम इतना लिख सकते हैं। तो यहाँ पर इतना दिया है तो हम इसको लिख दे रहे हैं।
टू थीटा। अब देखिए, अब यहाँ पर ये इन्वर्स में दिया है, इन्वर्स का मतलब होता है कि ये वन अपान साइन दिया है, ठीक, और यहाँ पर ये केवल साइन दिया है। तो यदि इस तरह से दिया हो वन अपान साइन गुणे साइन, तो इससे इससे हम काट सकते हैं। तो यहाँ पर भी देखिए सेम वही कंडीशन है, ये अपान में दिया है क्योंकि इन्वर्स लगा तो ये अपान में दिया है और ये केवल ऐसे ही है, तो इसे हम काट देंगे। तो y बराबर ये साइन इनवर्स और ये हो जाएगा साइन टू थीटा, इससे ये कट जाएगा। अब ये y बराबर क्या बचा, टू थीटा। अब इतना बचा, अब इसे हम आगे सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पर देखिए y बराबर टू थीटा, ये तो हो गया। अब दूसरा कंडीशन क्या है, थीटा बराबर हम टेन इनवर्स यक्स रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर थीटा दिया है तो हम यहाँ पर टेन इनवर्स यक्स यहाँ पर रख देते हैं। तो यहाँ से देख लीजिए ये हो जाएगा y बराबर टू और ये थीटा के स्थान पर हम टेन इनवर्स यक्स रख देते हैं, टेन इनवर्स ये हो जाएगा यक्स। अब देखिए अब इसका हम यक्स के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, तो यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर करने पर तो देखिए ये हो जाएगा d y by d x, y का हो जाएगा, और टू को बाहर रख लें क्योंकि ये अचर है, टू फिर डी बाई डी एक्स और ये हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स। अब देखिए ये रहा टू। अब देखिए d by d x tan inverse x, इसका फार्मूला होता है, फार्मूला होता है one upon one plus x square, तो ये हो जाएगा two upon one plus x square d y by d x, ये हमारा हो जाएगा आंसर। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन दिया है, y बराबर टेन इनवर्स एक्स ब्रैकेट में three x square minus x cube upon में one minus three x square. अब देखिए इसके लिए भी एक फार्मूला होता है, ये होता है टेन थ्री थीटा बराबर three tan square theta minus माइनस में हो जाएगा tan cube theta, cube theta upon one minus three tan square theta, ये फार्मूला हो जाएगा। अब देखिए हम इसको सॉल्व करेंगे तो पहले हम मान लेते हैं, माना यक्स बराबर टेन थीटा और थीटा बराबर टेन इनवर्स यक्स। तो टेन इनवर्स यक्स, थीटा बराबर टेन इनवर्स यक्स कहाँ से आया है, ये मैंने क्वेश्चन नंबर नाइन में बताया है। तो आप आगे सॉल्व करते हैं। पहला कंडीशन दे रहा है कि यक्स बराबर टेन थीटा रख रखने में, तो देखिए यहाँ पर हम अब क्वेश्चन में रख देंगे, तो ये हो जाएगा y बराबर टेन इनवर्स, फिर ब्रैकेट में three tan square theta minus tan cube theta और अपान में one minus three tan square theta, इतना हो गया। अब देखिए यदि इतना दिया हो तो हम इतना लिख सकते हैं, टेन थीटा लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर इतना दिया है तो यहाँ पर टेन थ्री थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा y बराबर टेन इनवर्स, ये हो जाएगा टेन थ्री थीटा। अब देखिए यहाँ पर इनवर्स, इनवर्स का मतलब ही होता है कि ये वन अपान टेन के रूप में है, वन अपान टेन के रूप में है और ये केवल टेन है, तो इसे हम काट देंगे। ये हो जाएगा y बराबर, लिख लेते हैं एक बार टेन और ये है गुणे टेन थ्री थीटा। अब देखिए इससे इसे कट गया तो y बराबर क्या बचा, थ्री थीटा। अब देखिए दूसरा कंडीशन क्या कह रहा है कि थीटा बराबर टेन इनवर्स यक्स भी रखा जाएगा, तो रख लेते हैं y बराबर थ्री टेन इनवर्स यक्स। अब देखिए अब इसका हम यक्स के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, तो लिख लेते हैं सापेक्ष अवकलन करने पर करने पर यहाँ से देख लीजिए तो ये हो जाएगा y बराबर क्या दिया है, y का अवकलन हो जाएगा d y by d x और बराबर, अब देखिए इसमें थ्री दिया है तो थ्री अचर है तो इसलिए हम तीन बाहर लेते हैं, फिर d बाई डी एक्स और दिया है टेन इनवर्स एक्स। अब हम जानते हैं कि इसको तो पहले थ्री लिख देंगे। अब ये tan inverse x d by d x tan inverse x का फार्मूला होता है one upon one, one upon one plus x square, तो ये आंसर हो जाएगा three upon one plus x square d y by d x. अब इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया है, y बराबर कॉस इनवर्स और ब्रैकेट में one minus x square upon one plus x square. अब देखिए इसके लिए भी एक फार्मूला होता है, फार्मूला ये होता है कॉस टू थीटा बराबर में one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो देखिए इसे भी हम सॉल्व करते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए पहले मान लेते हैं, माना x बराबर tan inverse, oh sorry tan theta, tan theta और थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स, इसको हम रखेंगे। तो देखिए अब रख देते हैं इसमें, तो y बराबर कॉस इनवर्स वन माइनस, देखिए एक्स स्क्वायर दिया है तो या एक्स के स्थान पर रखना है टेन थीटा, तो स्क्वायर दिया है तो tan square theta upon one plus x square दिया है तो ये हो जाएगा one plus tan square theta. अब देखिए इस फॉर्मूले के हिसाब से यदि वो इतना दिया हो तो हम इतना लिख सकते हैं, तो उसी हिसाब से यहाँ पर इतना दिया है तो कॉस टू थीटा यहाँ पर इस ब्रैकेट के स्थान पर रख देंगे, तो ये हो जाएगा y बराबर cos inverse cos two theta. अब देखिए y बराबर ये हो जाएगा, ये देखिए ये इनवर्स में मतलब वन अपान के रूप में है और ये केवल कॉस थीटा इसी इसके साथ केवल गुणा कर रहा है, तो ये दोनों कट जाएगा।
मान लीजिए यहाँ पर ये दिया है कॉस और ये दिया है कॉस टू थीटा। अब देखिए ये और ये कट जाएगा तो y बराबर हो जाएगा टू थीटा। अब देखिए अब दूसरा कंडीशन क्या करें, थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स हम रख सकते हैं, तो ये हो जाएगा y बराबर टू टेन इनवर्स एक्स। अब इसे हम x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे, x के सापेक्ष अवकलन करने पर करने पर तो यहाँ पर देख लेते हैं, ये y का हो जाएगा d y by d x बराबर में टू अचर है तो टू, फिर d बाई डी एक्स और ये टेन इनवर्स एक्स। अब देखिए टू को पहले उतार लेंगे, टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला ही होता है one upon one plus x square, तो इसका आंसर आ जाएगा two upon one plus x d y by d x. अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए क्या दिया है, y बराबर साइन इनवर्स एक्स ब्रैकेट में one minus x square upon one plus x square. देखिए इतना दिया है तो हम इस पर भी एक फॉर्मूला यूज करेंगे। फॉर्मूला क्या है, कॉस टू थीटा बराबर में one minus tan square theta upon one plus tan square theta. अब देखिए इसका ही हम प्रयोग करेंगे तो फिर हम इस पर मान लेते हैं, माना x बराबर टेन थीटा और थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स। तो अब देखिए y बराबर हम क्वेश्चन दिया है, y बराबर साइन इनवर्स और ब्रैकेट में वन माइनस यक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि यक्स बराबर टेन थीटा रखने के लिए यहाँ पर लिख देते हैं टेन स्क्वायर थीटा, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिए, वन प्लस प्लस है ये यक्स स्क्वायर है तो मतलब कि यक्स के स्थान पर टेन टेन थीटा रखेंगे तो ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। अब देखिए y बराबर साइन इनवर्स, अब अब इसमें क्या कह रहा है, यदि इतना यदि हो तो हम कॉस टू थीटा रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए उतना है तो हम कॉस टू थीटा रख देंगे, कॉस टू थीटा। अब देखिए, अब यहाँ पर दिया है y बराबर साइन इनवर्स दिया है और ये कॉस टू थीटा दिया है। तो अब यहाँ पर हमें इसे काटना है, लेकिन ये कैसे कटेगा, तो देखिए यहाँ पर भी हम थोड़ा सा फॉर्मूला लगा लेते हैं, y बराबर साइन इनवर्स और ब्रैकेट में ब्रैकेट में इसको कर लेंगे हम, ये sine pi by two minus two theta. अब देखिए यहाँ पर दिया है कास टू थीटा, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे होता है कि साइन साइन थीटा बराबर हम इसको लिख सकते हैं कॉस नब्बे माइनस थीटा। ये साइन थीटा को हम कॉस नब्बे माइनस थीटा लिख सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है साइन और ये पाई, पाई का मान होता है एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी बट्टा दो लिखा है तो मतलब कि नब्बे, ये हो गया नब्बे माइनस टू थीटा, तो थीटा के स्थान पर यहाँ पर टू और थीटा दिया है, तो यहाँ पर हम लिख दिए हैं टू थीटा। अब देखिए ये हुआ नब्बे और ये हुआ टू थीटा, तो इसको हम कह सकते हैं साइन नब्बे नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा। ठीक, उसी हिसाब से आप देखिए आगे कर लेते हैं, ये हो जाएगा y बराबर साइन इनवर्स, ये हो जाएगा साइन नब्बे माइनस थीटा, ये हो जाएगा साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है कॉस थीटा। तो इसको हम लिख लेंगे pi by two minus two theta. अब देखिए ये इनवर्स में और ये साइन भी मिल गया है, तो अब हम इसको काट सकते हैं, इससे ये कट गया। Y बराबर हमें क्या मिला पाई बाई टू और माइनस टू थीटा। अब देखिए अब इसे हम x के सापेक्ष अवकलन कर सकते हैं, तो यहाँ पर देख लेते हैं, इसको हम x के सापेक्ष अवकलन लिख लेते हैं, x के सापेक्ष अवकलन करने पर करने पर। अब यहाँ पर देखिए y का हो जाएगा सॉरी पहले इसमें देखिए थीटा के स्थान पर हम टेन इनवर्स यक्स को रख लेंगे, तो रख लेते हैं y बराबर pi by two minus two और थीटा के स्थान पर क्या रहेगा टेन इनवर्स यक्स, यहाँ से थीटा बराबर टेन इनवर्स यक्स। अब ये हो जाएगा। अब इसका हम यक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो y का जो अवकलन होता है वो होता है d y by d x और इसका हो जाएगा d बाई डी एक्स और ये पाई बाई टू माइनस ये हो जाएगा टू बाहर ले लेंगे, फिर d by d x tan inverse x. अब यहाँ पर देखिए इसका ये एक अचर है, यहाँ पाई भी अचर होता है और दो तो अचर है ये है, तो इसका मान हो जाएगा जीरो, तो ये हो जाएगा d y by d x बराबर में ये दिया है माइनस, इसका मान तो जीरो हो गया, ये माइनस फिर ये टू और इसका टेन इनवर्स यक्स का मान होता है one upon one plus x square, तो फाइनल आंसर हो जाएगा d y by d x बराबर में minus two upon one plus x square, ये हमारा हो जाएगा आंसर।